तेज खबर पैनी नजर चुकी है कई ठीकानों पर इस बात की पुष्ट यूक्रेन ने की है यूक्रेन में सभी एरपोर्ट किये गए बंद यूक्रेन की राजधानी कीव पर मिजाइल से हमला हुआ है और इस हमले की पुष्ट यूक्रेन की तरफ से भी की गई है रूस के हमलों का जवाब देंगे और जीतेंगे युकरेन की तरफ से ये बयान युकरेन की राश्टपती ने देश में मरजनसी की घोशना कर दी है युद को टालने के लिए हत्यार डाले युकरेन की सेना रूस की ये चेतावनी बीच में आने वाले देश के खिलाब भी करे रूस ने तमाव उन पशिमी देशों को चेता दिया है जो इस वक्त जो है रूस को हत्यार डालने और कदम पीछे खीचने के लिए कह रहे हैं और खास तौर पर अगर बात अमारिका की करें तो अमारिका की तरफ से और युएन की तरफ से लगतार ये दबाओ रूस पर बन बिवाद को ज्यादा समझने के हम कोशिश करेंगे हमारे साथ मुकेश कौशिक जुड़े हुए हैं रक्षा विशशग्य हैं आप मुकेश जी आपसे ये जानना चाहेंगे जरा बताएं कि अभी जो ये ताज़ा तरीन आप हालात देख रहे हैं किस तरीके से देखा जाए कितनी चिंताई यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बढ़ सकती हैं उन तमाम देशों की जिनका संबंद जो है इस वक्त रूस से है यूकरेन से है भारत का तो संबंद दोनों ही देशों से है कैनात यह वो लड़ाई है यह जंग है जिसको भारत कभी होते नहीं देखने चाहता था यह भूर ही है यह सबसे बड़े दुर्भागे की बात है यह भारत के लिए इसलिए है क्योंकि आपने खुरी कहा कि रूस और अमेरिका से हमारे बराबर के संबंद हैं लेकिन जब ज युक्रेन के साथ भारत के दोस्ती जो है वो देखी जाती रही है और संबन है चात्र यहां पर जाते हैं बड़ी संख्या में मैडिकल की पढ़ाई के लिए युक्रेन कायनात लगबग 20,000 स्टुडेंट्स हैं और मैं कई स्टुडेंट्स के टच में भी हूँ जो लगातार वहां पर उनके चिंटाएं भरती जा रही थी पिसले एक 10-15 दिन से कई स्टुडेंट्स की मेरे पास पिसनली फोन आते रहे हैं कि आप इंडिया में हमारे वाज उठ काये हमाने लिए इस्पेशल फ्लाइट का कुछ इंतजाम करिए क्योंकि फ्लाइट जो इंटरनेशनल फ्लाइट चल रही हैं उसके रेट डेल से दो लाख हैं और भी जब वो बुक कराते हैं तो एन मौकत पर कैंचल हो जाती हैं तो भारत के लिए वास्तों में सिर्फ 20,000 है भारत के बीज-ज़ार लोग की जान चाहिए भारत जो दश्मन देश हो लग के चायना फुल के होना चाहिएगे उनकी पास अमारिका का समर्थम करने के कोई तर्क नहीं है वो फुल के रूस के साथ पर उसके पिठ्छु बनके खड़े होंगे तो वो हमारा परसनल लॉस है तो यानि के भारत के लिए और चिंताए बढ़ सकती है अगर यहां पर युद जैसे इस्थिती ज्यादा गंभीर हो जाती है युद तो हाला कि हम कह सकते है कि छिड़ी गया है और उसके आसार भी दिख सकते है किस तरीके से हमले करना भी शुरू कर दिया है रूसने यूकरेन के उपर हम ये जानना चाहेंगे कि ये जो विवाद है पूरा ये जो तनाव शुरू हुआ कहां से इसकी शुरुवात हुई जड़ इसके आप कहां देखते हैं कि अगर वहां से चीजे खराब नहीं होती तो आज हालात ये नहीं बनते जो यूद्ध के अखलात हैं वो तो 2014 सी बने हुए हैं जब करीमिया पर यूकरेन के खिस्ता यूकरेमिया है उस पर पुटिं ने और उससे को और यूकरेन को आट और अमेरिका पुरा खत्रे में है तो उन्हें यूकरेन को अपना बेस बनाना शुरू किया अब यूरोप का एक देश Nos за जो वहां पर संथाजनों से जिछ नहीं शूरू किया तो यह रश्या के लिए बहूत ना गवार गुजने वाली बा कि रश्या चाहता था कि वहां पर जो अमेरिकन फोर्सेज था जो अपना लगातार अड़ा बनाती जा रहे हैं जहां पर रिशाइल कहनाती जा रहे हैं तो उसके बैक्यार्ड में यह सब मिलिटरी का जो बिल्ड़ फो रहा था वो पुतिन के लिए बहुत चिंता जनक था उन करने वाला यह जो है मामला शुरू हो गया है या यह महाशक्ती बनने का युद है हां दर्शाल मैं आपसे सहमत होना चाहूँगा यह पर क्योंकि पिछले दो दर्शक से महाशक्तियां वही बनने की प्रोजेक्शन में हैं जो कोई ना कोई युद्ध लड़ते रहे हैं पिछले दो दर्शक में जो भी युद्ध लड़ा हो उसमें कहीं ना कहीं अमेरिका चाहिए अफगानिस्तान हो चाहिए वो एरान हो चाहिए लिराक हो तो उनके लिए अपना बल्बुता दिखाने का जो माध्यम था उनोंने दिखाते रहे लेकिन रश्या ने जब से सोवेट संकादी इंट्रिगेशन हो था 1992 में उसके बाद से कोई लड़ाई नहीं ड़े और उसका वजह यह हुए कि वो जो बाइपॉलर वर्ड था उसको लोग यह कहने लगे कि अब रश्या को यह बढ़ी महाशक्ती ने रह गया है लेकिन इस वाला यह जो चाहिए वो बिल्ड़ अप हो या आज का ऑपरेशन हो उससे थावित हुआ है कि अमेरिका को टक कर दे के लिए रूज पूरी तरह से त्यार है और अपना इजादा वो निखा रहा है एक आखरी सवाल में आप से जल्दी से मुकेश जी चाहूंगी इसका जवाब आप दे दें क्योंकि मेरे पास बहुत कम बचा है बादशीत को आगे ले जाने के लिए कि अगर इमान लीजिए कि यहां पर यह युद्ध छेड़ जाता है युद्ध होता है तो किसके पक्ष में आप देख रहे हैं कि हालात रह सकते हैं या इस्थतियां और कितनी ज्यादा बेगर सकते हैं देखे मुझे आज कि देख में मैं कुछ भी कमिट नहीं करना चाहूंगा क्योंकि बाइडन हो या नेटो देश हो या पश्चिमी देश जितने भी हो उन्होंने जब यूकरीन पर की मन्शा पांकिन की जलक रही थी कि वो युद्ध करने वाले हैं तो उन्होंने बहुत कितना सपोर्ट करें कि वो इसको कितना रसपॉंड करते हैं ला रखे लगए और वह रखशिया उस पर कबजा कर ले और अगर तो यह एक महा यूद्ध की मुः क्या सकते हैं कि दुन्या यहाप र खड़ी हुई है बहुत शुक्रिया कौशिक जी हमारे साथ इस बाज़ित में जुड़ने के लिए फिलहाल के लिए मेरे साथ पस्त नहीं आप देखते रहे हैं खबर फास्ट नमस्कार आप देख रहे हैं खबर फास्ट टेज खबर पहनी नज़र